हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात दो सो तीन चीजों का एक दम नया और बहुत ज़्यादा करारा नास्ता यह नास्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होने के साथ हेल्दी भी है तो चलिए फैंड बीना किसी देरी के फटा पर्चेस नास्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में जो घंटी आती है उसे भी जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन यानि की मैसेज आपको मिल सके और आप फटा फर्चेस नास्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस नास्ते को बनाने सब्सक्राइब करने से इसके अंदर बिल्कुल भी लंपस निभस थे और हमारे जो नास्ता है वह बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है तो आलू को कद्दूकस करने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार बार एककटी हुई हरी मिच हरी मिच अपने सपारिस के कोर्डि दालीए का इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो बार एकटी हुई प्यास तो प्यास को आपको बहुत ही महींच और आगर आप प्यास नहीं कहाते हैं तो आप इसके बात लेंगे में खुप सरा रही धनिया जो टेस्ट होता है विश्ट में बहुत अच्छा आता है तो इसे आप थोड़ा सा जादा कॉंटुटी में डाल सकते चीली विध्विक्स दालेंगे एक चोथाई चमच जितनी काली मेश का पाउडर एक चोथा चमच जितना हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मेश तो ये बिल्कुल भी ठीकी नहीं होती है इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चोथाई चमच जितना धनिया पाउडर और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा भूना हुआ जीरा पाउडर तो इन सारे ही मसालों को आपको बहुआत ही कम कौंटरिटी में आलना है लेकिन आपको जो गरम मसाला ढालना है वो एक चमच डालना है तो अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आलो में मसालों को आपको हाथ सही अच्छे से मिक्स करना है इससे हमारे आलो में अंदर तक मसाला जाएगा तो देखिए इस तरह से आलो को हमने अच्छे से मसाल कर अच्छे सा डो बना लिया है इसमें आपको किती तरह के ब्रेट क्रम या चावल का आटा डालने की बिल्कुल भी ज़रूद नहीं है इसी तरह का ये डो रहेगा तो हमारे आलो का ये डो तैयार हो चुका है तो इसे बम साइड में रख लेंगे और अब अपना हम डो तैयार कर लेंगे तो यहाँ पर हम एक बैटर बनाएंगे जिसे हमारा जो नास्ता होगा वो बहुत इज़ता क्रिस्पी और टेस्ट की लगेगा तो इसके लिए हम एक बॉल ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप से थोड़ा सा कम चावल का आटा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चावल का आटा जोए वो थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए ताकि हमारा जो नास्ता है वो थोड़ा सा क्रिस्पी बने इसके बाद आप हम इसमें डालेंगे एक चोथाई चपमचिते चिलेफलिक्स तो नमक से हमारा जो बैटर होगा वो बहुत ज़दा रूखानी लगेगा और हमारा पूरा नास्ता बहुत ज़दा टेस्टी बनेगा तो सबसे पहले हम सारी ड्राय इंग्रीडियंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसमें धीरे-धीरे करके पानी डालेंगे और अपना एक लंप-फ्री बैटर तयार कर लेंगे बैटर जो हमारा होगा वो बहुत ज़दा गाड़ा भी नहीं होगा और बहुत ज़दा पतला भी नहीं होगा तो देखिए इस तरह से आपको धीरे-धीरे करके पानी डालना है और बैटर को आपको स्मूथली अच्छे से मिक्स कर लीना है तो बस एक से दो मिनट लगेंगे आपको इस बैटर को बनाने में और यहाँ पर हमारा जो बैटर है वो रैडी हो चुका है तो बैटर की जो consistency होगी वो आपको मैं दिखा देती हूँ तो देखिए कुछ इस तरह की consistency वाला बैटर आपको चाहिए तो अब अपने अलू को हम ले लेती है तो देखिए अलू का डो हमारा काफी अच्छे से सट हो चुका है तो अब अपने आलू के डो के थोड़े से अमांट को हम हाथों में लेंगे आप चाहें तो हाथों को फॉले से ओयल से ग्रीस भी कर सकते हैं ताकि आलू हमारे हाथों पे बिल्कुल भी चिपके नहीं और इसकी हम इस तरह से हम पतली पतली टिक्किया बनाएंगे तो टिक्कियों को आपको बहुत ज़ता पतला बनाना है बिल्कुल भी मियूटा नहीं बनाना है तो देखिए इस तरह से आपको सारी टिक्कियों को बनाकर रेडी कर लेना है तो फैंस माथ दो आलो में हमारा जो नासता है वो दो से तीन लोगों के लिए एनफ हो जाता है बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा क्रिंजी बनता है तो इस तरह से आप इसे फ्रीज में भी स्टोर करकर रख सकते हैं तो देखिए हमने अच्छे से इसमें सारी टुक्यों को बनाकर रेडी कर लिया है तो दो से तीन ही मिनट लगते हैं आपको इन टुक्यों को रेडी करने में अगर आप इस टोर करना चाहते हैं तो आप इसमें प्यास वगरा बिलकुर भी आड़ना करें क्योंकि प्यास बाद में स्मेल करने लगती है तो देखे इस तरह से हमने अपनी सारी ट्यूक्यों को बना कर रेडी कर लिया है तो अब फटा फटा से चलते हैं हम सेक लेते तो फैंस आप हम एक पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे तो तेल आपको बहुत ही जादा कम डालना है क्यूंकि इस नास्ते को हम डीफ फ्राइ नहीं करेंगे सेलो फ्राइ करेंगे और बहुत हलके तेल में बनाएंगे ताकि हमारा जो नास्ता है वो बहुत हैदी रहे एक चमच तेल के इस तरह से हम हलकी सी बून्देश में डालेंगे और इसे हम चारो तरफ अच्छे से फैला लेंगे तो मासे दो से तीन चमच में हमारा जो नाश्था है वो बनकर रेडी हो जाएगा तो सबसे पहले हम तेल को अच्छे से गरम होने देंगे जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा उसके बाद हम अपनी तयार की टिको को पहले पैटर में डिप करेंगे उसके बाद हम एके करके इसे पैन में डालेंगे गैस की फ्लेम आपको लो टू मीडियम रखनी है low to medium flame पर ही इस नास्ते को हम cook करेंगे तकरीबन एक से दो मिनट ही लगेगा हमारे इस नास्ते को बनने में इस तरह से आप एक बार इस नास्ते को जरूर ट्राय किजेगा यह बहुत ही जदा healthy होता है और बहुत ही कम तेल में बन जाता है खाने में तो इतना जबरदस होता है कि आप इसे किसी भी टाइम बना कर खा सकते हो जब भी आपको चोटी मोठी भूक लेके या फिर कुछ चटपटा खाने का मन हो लेकिन healthy भी हो उसके साथ तो आप इस नास्ते को ज़रूर ट्राय करें तो देखिए इस तरह से हमने इसे low to medium flame पर अच्छे से cook करना है जब यह एक साइट से अच्छे से cook हो जाएगा तब इसे हम पलट देंगे और पलट करके हम इसे दूसरे साइट भी 2 मिनट के लिए अच्छे से cook करेंगे तो इस नास्ते को आप जितना क्रिस्पी बनाना चाहें उतना क्रिस्पी बन जाता है और सबसे अच्छी बात है कि यह बहुत ज़्यादा healthy है बहुत ही कम तेल में बन जाता है तो तक्रीबन 2-3 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं को मास्ता है वो देञा साइब से अच्छी हो चुका है तो इस तरह आप इसी बच्छी के साथ करें उनीटियों करने चाहिए आप इससे प्राइब में फ़िए आप जब्सक्राइब ले सकते हैं और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में ऐसी नई मज़िदा रेसिपीस के साथ अब तक लिए अपना ख्याल रखें बाइ और अजाओ बाइए अब बाइए और टेकर रिए अपना ख्याल रखें